Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए, कंप्यूटर जो हमारी सीरीज चली थी कंप्यूटर से जुड़े हुए महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर, तो उसका ये आज पार्ट थर्टीन है और इसमें भी देखेंगे कंप्यूटर से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण वन लाइनर आपको देखने को मिलेंगे। देखिए, कंप्यूटर वाली जो ये सीरीज़ है या टॉपिक है, ये ना केवल आपके ट्रिपल सी एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण है, बल्कि किसी ने अगर बैंक का फॉर्म भरा है, साथ ही उत्तराखंड एआरओ में अलग से कंप्यूटर पूछा जाएगा ऐसा बोला गया है। साथ ही उत्तराखंड समूह गौ के काफ़ी परीक्षाओं में लगभग चार या पाँच नंबर की कंप्यूटर से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण ये कंप्यूटर वाली सीरीज़ भी है, तो बिल्कुल भी इसको भी स्किप ना करें और अच्छे से सभी क्वेश्चनों को समझिए, अच्छे से इसको वॉच करें। तो चलिए देखेंगे कंप्यूटर से जुड़े महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर भाग तेरह। तो देखते हैं कौन-कौन से महत्वपूर्ण इसमें क्वेश्चन है। तो पहला क्वेश्चन है, देखिए इसमें माइक्रो कंप्यूटर्स के लिए जिस प्रोसेसर का उपयोग किया जाता है उसे क्या कहा जाता है। तो माइक्रो कंप्यूटर्स का मतलब है यहाँ पे छोटे कंप्यूटर, ठीक है, तो इनके लिए यूज होता है माइक्रो प्रोसेसर, ध्यान रखेंगे माइक्रो प्रोसेसर। अगला देखिए, एनालॉग और डिजिटल दोनों कंप्यूटरों से युक्त विशेषता वाला कंप्यूटर क्या कहलाता है। तो एक ऐसा कंप्यूटर जिसमें एनालॉग और डिजिटल दोनों विशेषता होती हैं, तो ये कहलाता है हाइब्रिड कंप्यूटर, ठीक है। तो ये काफ़ी तेज काम करता है, काफ़ी तेज गणना ये कंप्यूटर कर सकता है और इसको बोलते हैं हाइब्रिड कंप्यूटर। नेक्स्ट देखिए, एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो यूजर व कंप्यूटर हार्डवेयर के मध्य एक इंटरफेस का कार्य करता है क्या कहलाता है, ठीक है। तो सॉफ्टवेयर जो यूजर जो यूज कर रहा है एंड कंप्यूटर हार्डवेयर, इन दोनों के मध्य एक इंटरफेस का कार्य करता है, ये कहलाता है ऑपरेटिंग ड्राइवर, ठीक है, ध्यान रखेंगे ऑपरेटिंग ड्राइवर। नेक्स्ट देखिए, कंप्यूटर को बंद करने की प्रक्रिया को शटडाउन तथा चालू करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है। तो ये तो सिंपल क्वेश्चन है, आप देखते होंगे फ़ोन में भी जो स्मार्टफोन होते हैं वहाँ पे भी ये फीचर देखने को मिलेगा आपको। जब बंद करते हैं तो शटडाउन होता है और उसको चालू करने की प्रक्रिया कहलाती है बूटअप, ठीक है, ऑप्शन बूटअप हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट देखिए, प्रोग्राम हेतु विकसित प्रथम भाषा कौन सी है। तो देखिए, कंप्यूटर प्रोग्राम हेतु जो विकसित पहली भाषा थी वो थी फोर्ट्रॉन। कैलकुलेटर का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो कैलकुलेटर का जो आविष्कार किया ये किया पास्कल ने। नेक्स्ट देखिए, माउस, कीबोर्ड, जॉयस्टिक, स्कैनर तथा लाइन पेन, लाइट पेन हो गया यहाँ पे, ये मिसप्रिंट हुआ है। माउस, कीबोर्ड, जॉयस्टिक, स्कैनर और लाइट पेन ये किसके उदाहरण हैं? तो ये सभी इनपुट डिवाइस हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे इनपुट डिवाइस। अगला देखिए, एच टी टी पी का पूर्ण रूप क्या है। ये कई बार ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है और एवरग्रीन क्वेश्चन है, कई बार पूछा जाता है समस्त एग्जाम्स में जहाँ पे कंप्यूटर संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो अच्छे से याद रख लें इसको। एच टी टी पी, इसका फुल फॉर्म है hyper text transfer protocol, hyper text transfer protocol.
नेक्स्ट देखिए, आधुनिक कंप्यूटर का जनक किसे माना जाता है? ठीक है, तो कंप्यूटर का जनक तो आपने पढ़ा है, father of computer Charles Babbage, लेकिन जो आधुनिक मॉडर्न कंप्यूटर हैं इनका जनक माना जाता है एलन ट्यूरिंग को। ठीक है, ध्यान रखेंगे एलन ट्यूरिंग काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसको याद रखें आप, एलन ट्यूरिंग, क्योंकि वो आउटडेटेड क्वेश्चन हो गया, अब अब नहीं पूछा जाएगा उतना सरल कि कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है, चार्ल्स बेबेज। ठीक है, उन क्वेश्चनों का आप टाइम गया। आधुनिक कंप्यूटर का जनक ये क्वेश्चन बन सकता है आपका, एआरओ में ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं, एलन ट्यूरिंग। साथ ही एआरओ में जो क्वेश्चन बनेंगे वो आपके अभी आगे हम डिस्कस करेंगे उनको। कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? तो ये लैटिन भाषा का शब्द है। ठीक है, जीपीएस का पूर्ण रूप क्या है? तो ये भी कई बार मैं आपको बता चुका हूँ। जीपीएस की फुल फॉर्म है ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम। ठीक है, ध्यान रखेंगे ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम। नेक्स्ट है देखिए, वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद सी एस I R का अध्यक्ष कौन होता है? ठीक है, तो देखिए सी एस I R जो कि काफ़ी रिसर्च और काफ़ी यहाँ पे जो नए नए यहाँ पे तकनीक होती है उनको डेवलप करती है ये संस्था। तो सी एस I R का जो अध्यक्ष होता है वो उस समय जो भी वर्तमान प्रधानमंत्री होता है वही उसका अध्यक्ष होता है। अगला देखिए, स्वदेश निर्मित हल्का लड़ाकू विमान कौन सा है? तो देखिए भारत में ही निर्मित सबसे हल्का जो लड़ाकू विमान है वो है तेजस। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है पूर्व में, SSC, सीजीएल और अन्य एग्जाम्स में भी, स्टेट एग्जाम्स में भी पूछा जाएगा ये क्वेश्चन, काफ़ी महत्वपूर्ण है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, इसका मुख्यालय है बेंगलुरु में। नेक्स्ट देखिए, यूरोपियन यूनियन नौवहन प्रणाली को किस नाम से जाना जाता है? ये नया क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिल रहा है आपको, यूरोपियन यूनियन। ठीक है, जानते हैं आप यूरोपियन यूनियन काफ़ी बड़ा एक संगठन है। इसकी जो नौवहन प्रणाली है इसको जाना जाता है गैलीलियो मेथड के नाम से। ठीक है, गैलीलियो प्रणाली। भारतीय क्षेत्रीय नौवहन उपग्रह प्रणाली को किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए जैसे हमने बात की अभी यूरोपियन यूनियन की जो नौवहन प्रणाली है ये गैलीलियो के नाम से जानी जाती है। वैसे ही भारतीय क्षेत्रीय जो नौवहन उपग्रह प्रणाली है ये कहलाती है नाविक, नाविक के नाम से है इनका। ठीक है, चीन द्वारा विकसित की जा रही स्वतंत्र नेविगेशन प्रणाली कौन सी है? काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो देखिए चाइना अभी डेवलप कर रहा है एक स्वतंत्र नेविगेशन प्रणाली। ठीक है, किसी अन्य पे ये निर्भर नहीं रहना चाहते। चाइना की एक विशेषता है ये, जो भी महत्वपूर्ण आपने देखे आ, कहीं पे आर्टिकल वगैरह वगैरह में भी पढ़ा होगा और काफ़ी जगह बताया जाता है। चाइना में देखिए सोशल नेटवर्किंग साइट फेसबुक का उपयोग नहीं होता, वहाँ पे ई कॉमर्स की सबसे बड़ी इंडस्ट्री अमेजन का उपयोग नहीं किया जाता। वो लोग केवल अपने द्वारा जो डेवलप प्रणालियाँ होती हैं उनका उपयोग करते हैं। तो बैडू, जैसे आपने गूगल सबसे बड़ा सर्च इंजन है, वैसे ही बैडू, बैडू चाइना का एक सबसे बड़ा सर्च इंजन है। अगर आप सर्च करते हैं तो बैडू ही इसको डेवलप कर रहा है, सबसे बड़ी नेविगेशन सिस्टम होगी ये चाइना की। ठीक है, वैसे ही देखिए यूट्यूब, आप यहाँ पे इतने वीडियोस देख रहे हैं, इतने एजुकेशनल वीडियोस देख रहे हैं, अन्य टॉपिक्स देख रहे हैं, चाइना में यूट्यूब की जगह यूकू का यूज होता है। ठीक है, वहाँ का यूट्यूब का एक कह सकते हैं कि कॉपी है सेम, लेकिन वो यूकू चलाते हैं, यूट्यूब नहीं। ठीक है, तो इसी वजह से चाइना देखिए आज संसार की एक बहुत बड़ी अर्थव्यवस्था हम कह सकते हैं। नेक्स्ट है देखिए, अब थोड़ा महत्वपूर्ण ऐसे क्वेश्चन आएंगे सिस्टम संबंधित जो आपके एआरओ के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है, तो इनको आप अच्छे से देखिए। एम एस पावर पॉइंट 2010 में कौन सा स्लाइड में डिफॉल्ट पृष्ठ सेटअप ओरिएंटेशन होता है, ठीक है, तो एम एस पावर पॉइंट, देखिए एम एस पावर पॉइंट और जो भी महत्वपूर्ण एप्लीकेशंस हैं लाइक आपको एम एस ऑफिस, यहाँ से काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं ए आर ओ एग्जाम में। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो है लैंडस्केप, ठीक है। तो एम एस पावर पॉइंट 2010 में स्लाइड में जो डिफॉल्ट पृष्ठ सेटअप ओरिएंटेशन होता है वो लैंडस्केप मोड में होता है, ध्यान रखेंगे। कंट्रोल शिफ्ट व ऑल्ट को क्या कहा जाता है? तो देखिए जो कीबोर्ड होती है, कीबोर्ड में कंट्रोल शिफ्ट व ऑल्ट की होती हैं, इन कीज को कहा जाता है अल्फा न्यूमेरिक कीज, ठीक है, ध्यान रखिए अल्फा न्यूमेरिक कीज। अगला देखिए ओ एस ए का विस्तार रूप क्या है? तो what is the full form of O S A? तो ओ एस ए का फुल फॉर्म हो जाएगा ओपन सिस्टम ऑथराइजेशन, ठीक है, महत्वपूर्ण है, अच्छे से याद रख लें, ओपन सिस्टम ऑथराइजेशन। अगला देखिए, कई व्यक्ति अपने स्वयं की व्यक्तिगत साइट्स बनाते हैं जिन्हें वेब लॉग या डैश डैश कहते हैं। तो देखिए कोई भी व्यक्ति अगर स्वयं की व्यक्तिगत वेबसाइट बनाता है, वहाँ पर वो कोई भी कंटेंट लिखता है उस वेबसाइट पे, तो ऐसी वेबसाइट को, पर्सनल वेबसाइट को कहा जाता है ब्लॉग्स, ठीक है, जहाँ पे वेब लॉग या ब्लॉग्स, ध्यान रखेंगे। अगला देखिए, अंतर्राष्ट्रीय भाषाएं जैसे चीनी, जापानी, हिंदी को बाइनरी कोडिंग का वर्णन करने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली योजना कौन सी है? ठीक है, तो देखिए इतनी लैंग्वेजेस हैं और इन लैंग्वेजों को बाइनरी कोडिंग में वर्णित करने के लिए किसका यूज होता है? यूनिकोड का, ध्यान रखेंगे। देखिए यूनिकोड का इस्तेमाल किस में किया जाता है कंप्यूटर के संदर्भ में अगर क्वेश्चन बनेगा तो आपको याद रखना है ये भाषाओं को बाइनरी कोडिंग में कन्वर्ट करता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे यूनिकोड। अगला देखिए, लिनक्स मूलतः हेलसिंकी विश्वविद्यालय में सन 1991 में किसके द्वारा विकसित की गई थी? तो देखिए लिनक्स, देखिए आपने कई बार इसका क्वेश्चन भी बनाया कि इसमें से ऑपरेटिंग सिस्टम का उदाहरण कौन सा है, ठीक है, तो लिनक्स भी ऐसे है और लिनक्स हेलसिंकी विश्वविद्यालय में डेवलप हुआ था, ध्यान रखिए हेलसिंकी जो कि फिनलैंड की राजधानी है और यहाँ पर 1991 में विकसित किया था इसको किसने? लिनुस टोवाल्डस ने, ठीक है, ध्यान रखेंगे लिनुस टोवाल्डस, ठीक है। तो गाइज ये थे आज कंप्यूटर के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर। ऐसे ही सीरीज को अब मैं आगे कंटिन्यू करूंगा क्योंकि आपका एआरओ का एग्जाम हो सकता है। आचार संहिता के बाद कहीं ना कहीं उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के द्वारा जो हाईकोर्ट में सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए जो पद आए थे उन पर परीक्षा होनी आ, हो जाएगी। बिल्कुल आप यहाँ पे निश्चिंत रहें। काफ़ी लोग कमेंट करके पूछ रहे हैं कि कब एग्ज़ाम होगा। एग्ज़ाम कब होगा ये महत्वपूर्ण नहीं है, आप कितने तैयार हैं ये महत्वपूर्ण है। तो बिल्कुल भी आप मिस ना करें एक भी टॉपिक। देखिए लीगल हिस्ट्री जल्दी मैं कंप्लीट कर दूंगा। कंप्यूटर का यहाँ पे आपको पूर्व में जितने भी टॉपिक दिए हैं वो वॉच कर लें। साथ ही उत्तराखंड सामान्य अध्ययन हमारा चल रहा है। उसके अलावा भी कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट हैं, जैसे उसमें लीगल ग्लॉसरी आपकी पूछी जानी है अभी, ए आर में। तो जल्दी लीगल ग्लॉसरी का मैं एक लंबा वीडियो दूंगा आपको, जिसमें एक ही वीडियो में पूरा कवर करेंगे, ठीक है। तो जल्दी मिलता हूं मैं आपको, तब तक आप अच्छे से अपनी स्टडी करें, अपना ध्यान रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।